हरियाणवी एल्बम Daman Ka Craze कलाकार इंडिया न्यूज के ऑफिस पहुंचे। आपको बता दें, जहां हमने एक्टर और एक्ट्रेस और डायरेक्टर से उनके इस नए म्यूजिक एल्बम को लेकर बातचीत के दौरान एल्बम के कलाकारों ने अपने गाने पर परफॉर्म भी किया। आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ आगे उन्होंने कहा।
नमस्कार, इंडिया न्यूज में आप सभी का बहुत स्वागत है। शादियों का सीजन चल रहा है और वैलेंटाइन वीक भी चल रहा है इन दिनों। आज 9 तारीख है, यानी कि चॉकलेट डे है। और आज इस खास चर्चा में हमारे साथ कुछ खास लोग इंडिया न्यूज पर मौजूद हैं। ये कोई ऐसे वैसे लोग नहीं है कि आप, अ, सोच रहे होंगे कि आज कौन आ गया। ये है हरियाणा के सितारे। इन शादियों का सीजन चल रहा है और इस शादी के सीजन में खास तौर पर हरियाणा के सांगो, सॉन्ग्स पर लोगों के ठुमके खूब नजर आते हैं। शादी के दौरान जब बारात जाती है तो हरियाणा के गानों को खूब पसंद किया जाता है और इस पर लोग खूब डांस करते हैं। तो आज हमारे साथ ये खास लोग मौजूद हैं। इसमें, अ, गाने के डायरेक्टर हैं। एक गाना, नया गाना एड ऑन हो रहा है। आपकी जो लिस्ट है, जब गाने बजेंगे उसमें एक नया गाना एड ऑन हो रहा है, Daman Ka Craze. ये गाना बहुत शानदार होने वाला है और इसके स्टारकास्ट भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले सार्थक चौधरी जो इस, अ, गाने के एक्टर हैं, आपका इंडिया न्यूज पर बहुत स्वागत है। अंजली पांडे जो आपको आपकी स्क्रीन पर आपको बहुत खूबसूरत नजर आ रही होंगी, आपकी निगाहें टिकी होंगी तो आप सोच रहे होंगे कि ये कौन है। यही है ये Daman Ka Craze में अपने दामन का पूरा क्रेज बिखेरती हुई अदाकारा अंजली पांडे। आपका इंडिया न्यूज पर बहुत स्वागत है। और इस गाने को जो पूरी रूपरेखा देते हैं नीरज शर्मा जी, जो इस गाने के डायरेक्टर हैं, इंडिया न्यूज पर आपका नीरज पांडे जी बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे Daman Ka Craze के बोल से। Daman Ka Craze जो इसके गाने के जो बोल है वो सुनने में ही बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं। तो ये गाने का जो टीजर भी जो रिलीज हुआ है, आप लोगों ने आपके सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी डाल रखा है, ये बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव और बहुत ही ज्यादा ऐसा है कि तड़कता भड़कता सा कि जिसे सुन के ही एक ही बार में लोग बिल्कुल आकर्षित हो रहे हैं, खुश हो रहे हैं। तो इस गाने में क्या कुछ खास होने वाला है सार्थक चौधरी जी, सबसे पहले आप।
अ, खास तो सबसे पहले यही है कि जब जहाँ दामन नाम आ जाता है तो इसका मतलब आप समझ लो कि हरियाणा से रिलेटेड हो गया, क्योंकि दामन जो है सबसे पहले हरियाणवी कल्चर है।
जी जी।
तो जितने भी हरियाणवी के लोग हैं या वुमेन्स हैं, अ, दामन को प्रेफर करती हैं पहनना। तो मेन चीज़ सबसे पहले इसमें यही आ जाती है कि दामन, दामन क्या है, लोगों को छूता है, हरियाणवी लोगों के दिल को छूता है और वहाँ का कल्चर है। तो सबसे पहले ये मेन चीज़ है।
Daman Ka Craze पे आपके, अ, जो आप दामन पहन के जो आप डांस कर रही हैं तो उस, उसके बारे में थोड़ा सा हरियाणवी भाषा में ही बोल के बताइए।
एक्चुअली जैसा कि सार्थक सर ने बताया था कि दामन सबको पसंद आता है, वो जो उसका लुक होता है बहुत बढ़िया होता है।
हरियाणवी, थोड़ा हरियाणवी भाषा में।
तो उस हाँ जी जी हाँ, तो ये Daman Ka Craze में ये है ना कि दामन पहनने के बाद अपने आप ही समझ में आ जाता है कि कैसे डांस करना, तो खुल के अपने आप ही आते हैं सब लोग सामने।
क्या आपने हरियाणवी लुक जो लिया है वो बहुत ही शानदार है, लोगों का दिल जी रहा, जीत रहा है।
तो जब गाने का नाम ही दामन है तो लोग देखने के लिए जाते हैं और देख के खुश हो जा रहे हैं गाने को देख के कि हाँ ये गाना है तो बहुत बढ़िया है और दामन है तो हरियाणवी तो है ही सबसे ज़्यादा।
क्या बात है। नीरज जी, आपसे हमारा अगला सवाल है कि आप एक डायरेक्टर हैं, आप, आप ही वो हैं जो इस गाने को पूरी दिशा और दशा दे रहे हैं, तो इस दौरान कई सारी चुनौतियों का भी आपको डायरेक्शन के दौरान सामना करना पड़ता है, तो वो क्या चुनौतियां हैं? क्योंकि बिहाइंड द सीन तो लोग बहुत सारी चीजें नहीं समझ पाते हैं, सब लोग वही देखते हैं जो कैमरे के सामने जो दिखाया जाता है, जो उन्हें स्क्रीन पर दिखाया जाता है, पर बिहाइंड द सीन जो कुछ होता है उसे आप एक बार विस्तार से समझाएं, बताएं।
एक्चुअली मैम ये जो दामन का ये जो सॉन्ग हमने प्ले किया था पहले स्टार्टिंग में, तो कुछ एक अलग हटके था ये गाना, क्योंकि दामन जो पहन लेता है ना तो वो अलग ही फिर कल्चर बन जाता है हरियाणा का पूरा।
जी। यकीन।
तो Sarthak है हमारा एक्टर है, मॉडल है उसमें, तो मैंने इसको डाला, मैंने पूछा भाई ये गाना है देखें कैसा कर लगता है प्रॉपर। फिर मैंने Sarthak को भेजा, फिर मैंने अंजलि को भेजा, क्योंकि अंजलि बहुत अच्छा डांसर है, बहुत अच्छा डांस करती है, आप इसकी वीडियो भी बहुत अच्छी खासी मिलियन में जाती हैं। तो हमने इसको इस, इस बेस पे रखा क्योंकि दामन का जो डांस होता है वो प्रॉपर डांस में ही दामन जचता है तो इसलिए फिर हमने अंजलि को रखा ये दामन का।
जी।
फिर फिर धीरे धीरे ये सब कुछ बनता रहा गाना एकदम।
अब हमारा सवाल Sarthak जी आपसे है कि आप आपने इससे पहले नौ गाने आपके आ चुके हैं सामने और अब आपका ये दसवां गाना जो कि 10 फरवरी को ही रिलीज हो रहा है, ये आपका दसवां गाना और 10 फरवरी को इनका ये गाना रिलीज हो रहा है, ये भी एक बड़ा ही अच्छा सा मिलाप है एक तौर पर।
रिलीज हो रहा कोइंसिडेंट।
तो आप इसे कैसे, लोग भी हैं, बहुत सारे ऐसे लड़के हैं हरियाणा के ही लड़के खास तौर पर, जिनमें वो टशन होता है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो अपना मतलब चाहते हुए भी कई बार समाज या लोगों की, खास तौर पर लड़कों को कई बार ना सुनने को मिल जाता है कि जब वो हरियाणा के रहते हैं, अच्छी खासी बॉडी बॉडी बिल्डर होते हैं, पर उन्हें ऐसा होता है कि कई बार उन्हें सुनने को मिलता है कि इतनी अच्छी खासी बॉडी बना के तुम क्या कर रहे हो। अगर वो चाहते भी हैं एक्टर बनना तो लोग कहते हैं कि तुम क्या कर रहे हो, ये सब क्या कर रहे हो। कई सारे लोग इसे भावना से देखते हैं इस फील्ड को, तो उन्हें आप क्या कहना चाहेंगे, उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे जो युवा डरते हैं?
देखो, सबसे पहली चीज़ है कि जो आजकल का जो युवा है ना, उसके अंदर ना अ, मतलब पेशेंस नहीं है उसके अंदर कि हाँ अपने आप को संभाल।
जी।
हमने स्टार्टिंग में किया था, हमने स्ट्रगल किया, तब आज हम यहाँ बैठे हैं। आजकल का बच्चा सोचता है कि मैं पहले दिन में ही हीरो बन जाऊँ, पहले दिन में ही हर चीज़ें उसके पास आ जाए। स्ट्रगल कोई नहीं करना चाहता, और जो स्ट्रगल नहीं करता वो अ, इस लाइन में आके गलत काम करने लगता है। सिर्फ किस लिए?
जी।
क्योंकि मुझे उस मंजिल तक पहुंचना है। तो मैं बस उनको यही बोलना चाहूँगा, जितना अपने आप को टाइम दोगे, जितना स्ट्रगल करोगे और डाउन टू अर्थ रहोगे, एक दूसरे एटीट्यूड बिल्कुल नहीं रहेगा, तो आप बहुत आगे बढ़ते जाओगे। तो यही मैं उनको बोलना चाहता हूँ कि अपने अंदर पेशेंस रखो और एटीट्यूड बिल्कुल मत लेके आओ, ज़मीन से जुड़े रहो, आप बहुत आगे जाओगे।
अंजलि, मेरा अगला सवाल आपसे है। आप एक अदाकारा हैं और ये आपका पहला गाना है, पहला, और इसमें आप जो अभी बताया जैसे इन्होंने कि आप थोड़ी सी नर्वस हो रही थी, तो आपने कैसे सोचा था कि मतलब कौन सी किस एज में जाकर आपने सोचा कि अब मुझे इस फिल्मी जगत में जाना है? क्योंकि आपने अभी जैसा बताया कि बचपन से आपने नहीं सोचा था, तो आपने कब ये सोचा कि आपको इस जगत में जाना है, आपको एक्ट्रेस बनना है?
हाँ, ये बात तो है। मतलब जब मैं अचानक से, मतलब रील्स तो मैं हमेशा बनाती हूँ इंस्टाग्राम पे, अदर ऐप पे भी मेरा अच्छा खासा फ़ैन फॉलोइंग है, बट मैंने, मेरी फैमिली सपोर्ट नहीं थी, फैमिली बिल्कुल अगेंस्ट थी।
जी।
तो मैंने धीरे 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 मनाते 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 अब जाके प्रॉपर तरीके से फैमिली को मतलब मना पाई थी। तो एक दिन भैया से मुलाकात हुई, सर नीरज सर जो हमारे डायरेक्टर हैं, तो उन्होंने सडनली मेरे से पूछा क्या अंजलि आप काम करोगे?
जी।
मैंने हाँ कर दिया। मैंने फैमिली से पूछा, फैमिली फैमिली ने बोला कि चलो ठीक है, जब इतना आगे आगे गई आ ही गई हो तो आप काम कर लो, तो फिर हमने हाँ कर दी। अभी सडनली दो तीन महीने पहले ही हमारी इनसे बात हुई और हमने दो तीन महीने में गाना लॉन्च करवा दिया।
Sarthak जी, आपको हरियाणा की जनता बहुत ज्यादा पसंद करती है, आपको कई सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं जैसा कि हमें पता है। आप बताएं, आप लोगों को ये भी बताएं कि इस, इस फील्ड में उन्हें कई सारे बड़े-बड़े अवार्ड्स मिल चुके हैं, जैसा कि आप बहुत कम समय में आपको इतने शानदार अवार्ड्स मिल चुके हैं राष्ट्रपति के भी हाथों द्वारा।
मुझे राष्ट्रपति जो हमारे हैं द्रौपदी मुर्मू जी, जो अभी राष्ट्रपति बनी है, उनके थ्रू मुझे सम्मान मिला था।
जी।
और एक गौरव हिंद अवार्ड है जो कि राष्ट्र सोच एक न्यूज़पेपर है, उसके थ्रू नॉमिनी हुआ था मेरा बेस्ट एक्टर का, तो उसमें भी मुझे अवार्ड मिला था।
अच्छा। हम्म। क्या बात।
तो बस लोगों का प्यार है। और पहले मैं बॉलीवुड ज़्यादा करता था, मॉडलिंग से जुड़ा हुआ था, हरियाणवी मेरा टच हुआ।
थोड़ा हरियाणवी भाषा में बोल के बता दीजिए एक बार कि लोग कैसे आप पे प्यार दर्शाते हैं, थोड़ा सा हरिया-, हरियाणवी भाषा में आप हरियाणवी।
अरे कहाँ दिक्कत आ रही है जब पढ़ी लिखी छोरी पास आ रही है।
अरे क्या बात है।
<laughs> तो पहले मैं हरियाणवी बहुत कम करता था, देन उसके बाद मेरा एक गाना आया चक्खी नीचे वो सपना चौधरी के साथ, आपने सुना होगा, सत्रह मिलियन क्रॉस कर गए वो।
अच्छा, हाँ हाँ।
तो उससे मुझे थोड़ा और हरियाणवी लोगों ने प्यार दिया, तो तब से मैं थोड़ा हरियाणवी लाइन में और जाने लगा।
अंजलि, अब अगला सवाल मेरा आपसे है। आपके Social मीडिया पे बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग है, जैसा कि मैंने आपके इंस्टाग्राम हैंडल पर देखा। इसके साथ साथ आपको कई सारे हैंडल्स पर ब्लू बैज भी मिल चुका है। और अभी अभी चिंगारी ऐप के हमने आपके बारे में जब और भी ज़्यादा जाना तो हमें ये भी पता चला कि चिंगारी ऐप से आपको मुंबई भी बुलाया गया है। तो मुंबई में आप अपना करियर किस तौर पर देखती हैं?
एक्चुअली वो तो मुझे टॉप ब्रॉडकास्टर के तौर पे बुलाया, चीफ गेस्ट के तौर पे, लेकिन अगर मैं मुंबई जाती हूँ तो मैं ये ज़रूर चाहूँगी कि वहाँ भी मेरी इस तरह से जैसे यहाँ लोगों ने मेरे को अपना प्यार दिया है, वैसे वहाँ भी मैं अपना परफॉर्म करूँ और मेरे को वहाँ से भी कुछ अच्छा ही रिस्पॉन्स मिले, और इस गाने को लेके भी मैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने वाली हूँ।
जी, क्या बात है। नीरज जी, आपसे एक सवाल हमारा कि डायरेक्शन करने के दौरान वो छोटी-छोटी कुछ पॉइंटर्स आप बता दीजिए कि किन बातों का ध्यान रखना होता है।
पॉइंट का तो ये है बस खाली आपके अंदर थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए इंसान को, क्योंकि जब हम हाँ।
नहीं, जब आप डायरेक्ट कर रहे होते हैं एक्टर और एक्ट्रेस को जब आप डायरेक्ट कर रहे होते हैं तो उस टाइम आप, आप खुद एक डायरेक्टर के तौर पर किन बातों का ध्यान रखते हैं इन्हें डायरेक्ट, इन्हें डायरेक्शन देने के दौरान?
हम्म। एक इनकी छोटी छोटी की चीज़ों का ही ध्यान रखते हैं, क्योंकि इनको बताना पड़ता है कि एक चीज़ क्या है, ये शूट आपको यहाँ करना और ये मौका आपको यहाँ मिलेगा, और उसी बेस पे हम पूरा एक थीम बनती है हमारी, स्टोरी बनाते हैं उस चीज़ को कि आपको ये डायलॉग आपको यहाँ बोलना है, ये एक्टिंग आपको इधर करनी है, तो प्लस पॉइंट रहता है।
और, अ, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर आजकल हर कोई बनना चाहता है, खास तौर पर युवा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप तीनों से एक एक बार हम ये सवाल लेंगे कि सबसे पहले Sarthak जी आपसे कि, अ, किन बातों का ध्यान रखते हुए युवा एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बन सकते हैं?
जी जी जी। बस मैं तो यही बोलना चाहूँगी, सोशल मीडिया एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, कुछ लोग इसका गलत फ़ायदा उठाते हैं, और आप ज़मीन से जुड़े रहिए, मेहनत करिए, स्ट्रगल करिए, अपने आप को टाइम दीजिए, और कभी भी एटीट्यूड मत लेके आओ अपने अंदर, क्योंकि आपको बनाने वाले लोग ही होते हैं और आपको गिराने वाले भी लोग होते हैं। तो अगर आप अपने अंदर एटीट्यूड लेके आओगे तो आप दो मिनट में ख़त्म हो।
देखिए
इसलिए तो सबका रिस्पेक्ट करिए, सबका सम्मान करिए।
Anjali जी आपसे भी यही सवाल कि लड़कियों, आप, आप एक लड़की हैं तो लड़की के पर्सपेक्टिव से आप बताइए कि वह कैसे वो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बन सकती है।
तो यार हो सकता है, सब कुछ हो सकता है, ऐसा नहीं है, लेकिन यही है कि आपको अपने हिसाब से, अपनी ईमानदारी से आपको काम करना होगा यहाँ पे, और कुछ भी नहीं। अपने फैंस को, अपने फैंस की पसंद को देखिए, क्या आपके फैंस आपके ऊपर पसंद करना चाहते हैं, हर एक चीज़ का आप रिप्लाई कीजिए तो आप ज़रूर सब कुछ पा सकते हो।
और, अ, जो Daman Ka Craze जो गाना है वो GoMusicGo ऐप पर, अ, 10 फरवरी को लॉन्च होने जा रहा है। आप सब इसे जरूर देखें। आप सबके जो मैसेजेस हैं आप दे सकते हैं ऑडियंस को, लोगों को।
हाँ, वैसे एक चीज़ और ये बोलना चाहूँगा कि जैसे हमारा गाना आता है यूट्यूब पे, तो लोग बाग एक्टर और एक्ट्रेस को देखते हैं, एक्टर और एक्ट्रेस को, बट हम इसके पीछे जो बड़ा रोल है वो डायरेक्टर का होता है, डीओपी का होता है, कैमरामैन का होता है हमारे, बट उनको कोई याद नहीं करता। जो स्क्रीन पे दिखा जाता है वो लड़का लड़की दिखा जाता है। तो मैं इनको भी thank you बोलना चाहूँगा, हमारे जो इस गाने के डायरेक्टर हैं, डीओपी हैं, सिंगर हैं, जो भी, सबको thank you. <laughs>
अब, अ, मैं एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि जो इनके गाने का जो टीजर आउट हुआ है उस पे कुछ हरियाणवी च-, अ, ठुमके होने चाहिए।
जी जी।
Daman Ka Craze ये गाना GoMusicGo पर लॉन्च होने जा रहा है 10 फरवरी को। आप सब भी ये गाना देखना बिल्कुल ना भूलें और इन पर अपना ढेर सारा प्यार लुटाएं। आईटीवी नेटवर्क की तरफ से आप सभी को बहुत शुभकामनाएं।
Thank you, thank you so much.